Hello friends, welcome to our channel KNOWLEDGE REFLECTION। आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं एडवांस मैथमेटिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके SSC, CGL, CPO, CHSL या जितने भी एसएससी के एग्ज़ाम, रेलवे के एग्ज़ाम, जितने भी आप ग्रुप डी या एनटीपीसी या एएलपी, जितने भी आप एग्ज़ाम देते हैं, हर एग्ज़ाम्स में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे कॉमन टॉपिक होता है ज्योमेट्री सेक्शन का, एडवांस मैथमेटिक्स के अंतर्गत आता है। CIRCLE को स्टडी करने वाले हैं कि CIRCLE की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं और circles के क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं मित्रों कि जो CIRCLE चैप्टर होता है वो आपका इतना आसान होता है, इतना आसान होता है कि आप बिना सॉल्व किए, विदाउट यूजिंग योर पेन, आप आंसर्स निकाल सकते हैं। इतना आसान चैप्टर होता है CIRCLE और इससे क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, बहुत से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या आपकी बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं जो आपको याद रखने हैं, कैसे किन-किन ट्रिक्स की मदद से आप बिना पेन का यूज़ किए हुए CIRCLE के आंसर्स ला सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और जो लोग पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आइए स्टडी करते हैं CIRCLE। सबसे पहले बात करते हैं कि CIRCLE होता क्या है। ठीक, तो याद रखिएगा, देखिए CIRCLE जो होता है किसी भी फिक्स्ड पॉइंट के चारों ओर एक निश्चित दूरी पर पाए जाने वाले सभी बिंदुओं का संग्रह। मतलब कोई एक हमने एक फिक्स्ड पॉइंट ले लिया, जैसे मान लेते हैं कि ये हमने कोई फिक्स्ड पॉइंट ले लिया है, इसको हम सी लिख देते हैं, कोई एक फिक्स्ड पॉइंट है और इसके चारों ओर निश्चित दूरी पर अनंत बिंदु होंगे। अनंत बिंदु होने का मतलब है जैसे हम कहें कि एक निश्चित दूरी हमने ले ली, इस दूरी पर ये भी बिंदु है, इसी दूरी पर ये बिंदु है, इसी दूरी पर ये बिंदु है, ऐसे अनंत बिंदु होंगे चारों ओर जो उससे एक निश्चित दूरी पर लाई करेंगे। और अगर हम उन्हीं अनंत बिंदुओं को आपस में मिला दें तो जो हमें आकृति प्राप्त होती है वही आकृति आपकी क्या कहलाती है, CIRCLE कहलाती है, यानी वृत्त कहलाती है। ये जो फिक्स्ड पॉइंट होता है इसको हम लोग कहते हैं केंद्र या सेंटर। और ये जो दूरी होती है जिस डिस्टेंस पर सभी बिंदुओं का हम संग्रह लेते हैं उस डिस्टेंस को हम लोग कहते हैं आर, मतलब रेडियस यानी त्रिज्या, रेडियस या त्रिज्या। तो देखिए ये जो आपका केंद्र हो गया, जनरली हम इसको डिनोट इस तरीके से करते हैं, केंद्र को ओ से डिनोट करते हैं, ओ कॉमा आर लिख देते हैं। तो इसका मतलब है कि एक ऐसा CIRCLE है जिसका केंद्र ओ है और रेडियस जो है वो आर सेंटीमीटर या आर मीटर या आर यूनिट कह सकते हैं, वो इसकी रेडियस है यानी त्रिज्या है। तो कहने का मतलब है CIRCLE वो होता है किसी भी फिक्स्ड पॉइंट के चारों ओर एक निश्चित दूरी पर, फिक्स डिस्टेंस पर पाए जाने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स को मिलाने से जो बनने वाली आकृति होती है, जो ज्योमेट्रिकल शेप आपको मिलता है, वो आपका क्या कहलाता है, CIRCLE कहलाता है। अब देखिए CIRCLE जो होता है ये अपने आप में एक यूनिक ज्योमेट्रिकल शेप होता है। इसकी बहुत सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। पहली बात तो याद रखिएगा कि जो CIRCLE होता है, ठीक है ना, जितने भी CIRCLE होते हैं वो सभी CIRCLE आपके क्या होते हैं, सिमेट्रिकल होते हैं, यानी समरूप होते हैं। सर्वांगसम कब हो सकते हैं, जब रेडियस भी बराबर हो जाए। अगर रेडियस बराबर नहीं है तो वो समरूप तो हमेशा रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है ना, लेकिन अगर रेडियस भी बराबर होगी तो वो सर्वांगसम भी हो जाएंगे। अब हम लोग बात करते हैं कि जो हम जो हम लोगों को प्रश्न इससे पूछे जाते हैं उनमें किन किन चीज़ों का यूज़ होता है, कौन कौन सी बातें हैं जो हमें एकदम अच्छे से याद रखनी है। जैसे देखिए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले वृत्त का परिमाप क्या होता है, क्षेत्रफल क्या होता है, है ना। तो देखिए वृत्त का परिमाप की बात की जाए, है ना, परिमाप यानी पेरीमीटर, पेरीमीटर तो पेरीमीटर जो होता है वो आपका होता है टू पाई are, और जो एरिया यानी क्षेत्रफल होता है वो आपका होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। ये हम लोग क्षेत्रमिति में भी पढ़ते हैं कि वृत्त का परिमाप टू पाई आर होता है, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक। जैसे कहने का मतलब क्या है कि जैसे आपका ये मान लीजिए कोई एक बिंदु ओ है, है ना। अब पूछा जाए इसमें जीवा क्या होती है, है ना, यानी कॉर्ड, कॉर्ड क्या होती है, सेकेंट क्या होती है, टेंजेंट क्या होती है, सबसे रिलेटेड आपकी प्रमेय होती हैं, सबसे रिलेटेड थ्योरीज होती हैं, है ना। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कॉर्ड होती क्या है। तो याद रखिएगा CIRCLE पर, है ना, कोई भी दो बिंदु ले लिए जाएं CIRCLE पर, याद रखिएगा CIRCLE पर दो बिंदु ले रहे हैं ए और एक ये बिंदु ले ले रहे हैं बी, ठीक। कोई दो बिंदु अगर हम किसी CIRCLE पर ले लें तो दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा सरल रेखा, याद रखिएगा, है ना। ये जो सरल रेखा है ये ए बी जो है ये आपकी क्या कहलाएगी, कॉर्ड कहलाएगी, यानी जीवा कहलाएगी। क्या कहलाएगी, जीवा कहलाएगी, ठीक। तो जो जीवा होती है, कोई भी जीवा, है ना, वृत्त में कितनी, अब से पूछा जाए कि वृत्त में कितनी जीवाएं खींची जा सकती हैं, तो याद रखिएगा एक वृत्त में अनंत, इनफाइनाइट, अनंत जीवाएं या infinite chords, infinite chords can be drawn. यानी किसी वृत्त के अंदर अगर आपसे पूछा जाए कभी भी कि एक वृत्त में कितनी जीवाएं खींची जा सकती हैं, तो याद रखिएगा एक वृत्त में अनंत जीवाएं खींची जा सकती हैं, ठीक, अनंत जीवाएं खींची जा सकती हैं, ठीक। अब बात आती है कि वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है, सबसे बड़ी सबसे बड़ी जीवा, ठीक। उससे पहले एक चीज़ और देखिए, जब हम लोग कोई भी जीवा खींचते हैं, जैसे यहाँ पर हमने कोई एक एग्जांपल लिया, ए बी एक जीवा खींची है किसी भी वृत्त को, तो जो ए बी जीवा होती है, है ना, ये आपके वृत्त को दो भागों में बांटती है, ठीक। एक आपका कहलाता है लघु वृत्त खंड और एक आपका कहलाता है दीर्घ वृत्त खंड, है ना। कहने का मतलब होता है, इसको हम लोग कहते हैं माइनर segment, इसे हम लोग कहते हैं मेजर segment. अभी हम आपको segment की भी डेफिनेशन बताएंगे, अभी बस केवल आप इतना याद रखिए कि कोई भी जीवा जो होती है वो वृत्त को दो भागों में विभाजित करती है। एक को हम लोग कहते हैं माइनर segment, जो छोटा हिस्सा होता है, एक को हम कहते हैं मेजर segment, बड़ा हिस्सा कहते हैं। अब देखिए बात करते हैं सबसे बड़ी यानी लॉन्गेस्ट कॉर्ड। लॉन्गेस्ट कॉर्ड क्या होती है? तो लॉन्गेस्ट कॉर्ड जो होती है वो आपकी होती है व्यास। क्या होती है? व्यास यानी डायमीटर, ठीक। जो व्यास होती है यानी डायमीटर जो होती है वो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। अब इधर समझिएगा, अगर हमने व्यास की बात की है तो पहले व्यास की डेफिनेशन क्या होती है। देखिए व्यास वो जीवा होती है जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती है। कहाँ से होकर जाती है? केंद्र से होकर जाती है, ध्यान रखिएगा। अब चूंकि ये वृत्त के केंद्र से होकर के जा रही है, अन्य जीवाएं जो होती हैं वो आपके वृत्त को दो भागों में बांटती हैं, ये भी दो भागों में बांटेगी, लेकिन एक लघु वृत्तखंड होता है, एक दीर्घ वृत्तखंड होता है। लेकिन जो व्यास होता है ये वृत्त को दो बराबर भागों में बांटती है और दोनों भाग आपके अर्धवृत्त कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अर्धवृत्त कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं आपके? अर्धवृत्त यानी सेमी CIRCLE कहलाते हैं, ठीक। तो देखिए व्यास जो होती है वो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। कोई भी जीवा वृत्त को दो भागों में बांटती है, एक लघु वृत्तखंड कहलाएगा, एक दीर्घ वृत्तखंड कहलाएगा। लेकिन जो व्यास होता है वो वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है, दोनों भाग आपके क्या कहलाते हैं? अर्धवृत्त कहला कहलाते हैं। अब आपसे पूछा जाए कि एक वृत्त में कितने व्यास, कितने डायमीटर खींचे जा सकते हैं, या कैसे क्वेश्चन है जो कभी-कभी पूछे जाते हैं कि एक वृत्त में खींचे जाने वाले व्यास यानी डायमीटर्स की संख्या कितनी होगी। तो याद रखिएगा जब अनंत जीवाएं हो सकती हैं तो आपके व्यास की संख्याएं भी क्या होंगी? अनंत होंगी, यानी इनफाइनाइट आपके डायमीटर्स खींचे जाते हैं।
ठीक, इनफाइनाइट डायमीटर्स खींचे जाते हैं। अब याद रखिएगा, अब देखिए, अब हम बात करते हैं पहले लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड को जब डिफाइन करते हैं तो उससे पहले हम आते हैं चाप पर, यानी आर्क। आर्क क्या होता है, ठीक है ना। तो आर्क देखिएगा, समझिएगा क्या होता है कि जैसे हमने कोई एक वृत्त बनाया आपका ये, है ना, ये वृत्त का केंद्र है ओ, है ना। जैसे हमने यहाँ पर वृत्त पर देखिए, जब हम लोग जीवा समझाए थे तो हम अपने दो बिंदु लिए थे ए और बी, हम यहाँ पर भी दो बिंदु ले लेते हैं ए और बी, इमेजिन करिए, ठीक। तो ए और बी के बीच की जो दूरी है स्ट्रेट लाइन जब मिला देंगे तब तो वो जीवा कहलाएगी, लेकिन वृत्त की परिधि पर ए और बी के बीच की ये जो दूरी होगी ये आपकी क्या कहलाएगी, चाप कहलाएगी। क्या कहलाएगी, चाप यानी आर्क कहलाएगी। अब देखिए ए से बी तक के लिए हमारे पास दो तरीके हैं, हम ये डिस्टेंस को भी ए बी कह सकते हैं और ये डिस्टेंस को भी ए बी कह सकते हैं, ठीक। तो जो डिस्टेंस छोटी होती है किसी भी वृत्त पर पाए जाने वाले दो बिंदुओं की जो डिस्टेंस होती है वृत्त की परिधि पर, वो आपकी आर्क कहलाती है, आर्क ए बी, है ना। डिनोट इस तरीके से किया जाता है ए बी के ऊपर ये, ठीक। तो अगर हम छोटी डिस्टेंस को ले रहे हैं तो इसे हम लोग कहते हैं माइनर आर्क। क्या कहते हैं, माइनर आर्क ए बी, है ना, मतलब लघु चाप ए बी। और ये जो हिस्सा है ये आपका मेजर आर्क है, ये भी ए बी ही, ठीक, लेकिन इसको क्या कहेंगे, दीर्घ चाप। क्या कहेंगे, दीर्घ चाप ए बी। तो देखिए जो आपके ए बी जो की लंबाई है, ए बी की लंबाई जो है वो आपकी क्या कहलाएगी, लघु चाप। ये ए बी की लंबाई क्या कहलाएगी, दीर्घ चाप। यानी वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदुओं के बीच की जो दूरी होती है वो आपकी क्या कहलाती है, चाप कहलाती है। तो अगर वो छोटी होगी तो लघु चाप, बड़ी होगी तो दीर्घ चाप। अब यहीं पर समझिएगा, जो आपका लघु चाप है ये हिस्सा क्या कहलाएगा, लघु चाप कहलाएगा। तो देखिए लघु चाप और जीवा के बीच का हिस्सा, ठीक, लघु चाप और जीवा के बीच का जो हिस्सा होगा वो आपका क्या कहलाएगा, लघु वृत्तखंड। ये हिस्सा क्या कहलाएगा, लघु वृत्तखंड कहलाएगा, ठीक। तो लघु वृत्तखंड की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, area between arc and corresponding chord. अब देखिए आर्क एंड करस्पॉन्डिंग कॉर्ड का मतलब क्या है, जैसे कॉर्ड हमने ए बी ले ली तो ए बी का हम करस्पॉन्डिंग आर्क देखेंगे कौन सा ले रहे हैं। अगर हम ए बी का माइनर आर्क के साथ लेंगे तो वो आपका कहलाएगा माइनर segment. क्या कहलाएगा, ये आपका क्या कहलाएगा, माइनर segment कहलाएगा। अगर हम ए बी को मेजर आर्क के साथ लेंगे तो ये जो हिस्सा कहलाएगा ये क्या कहलाएगा, मेजर segment कहलाएगा।
तो कोई भी जीवा वृत्त को दो भागों में बांटेगी, एक आपका कहलाएगा मेजर segment, एक आपका कहलाएगा माइनर segment. मेजर segment की डेफिनेशन क्या होगी? जो आपका जीवा है और उसके संबंधित चाप, अगर हम माइनर आर्क लेंगे, लघु चाप लेंगे तो वो आपका माइनर segment बनाएगा, और अगर हम दीर्घ चाप लेंगे तो वो आपका दीर्घ चाप, दीर्घ वृत्तखंड कहलाएगा या मेजर segment कहलाएगा। तो इसमें अभी देखिए क्वेश्चंस आपसे जो बनते हैं, याद रखिएगा, कितने डायमीटर खींचे जा सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कितनी जीवाएँ खींची जा सकती हैं, ये इंपॉर्टेंट है। मेजर segment और माइनर segment क्या होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। जीवाओं से संबंधित थ्योरम्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, अगर आपको थ्योरम्स याद रहती हैं, ट्रिक्स याद रहती हैं, तो वो एक तरीके से याद रखिएगा क्वेश्चंस आसानी से हो जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं angle subtended by the arc, इसको हिंदी में कहते हैं हम लोग चाप का अंश माप क्या होता है, है ना, चाप का अंश माप कैसे निकालते हैं। तो याद रखिएगा, देखिए कोई भी आपका एक वृत्त है जिसका सेंटर ओ है, है ना। अब इस ओ, इस वृत्त में जिसका सेंटर ओ है, रेडियस are है, हमने कोई एक चाप ले लिया ए और बी, है ना। तो किसी भी चाप ए बी के बिंदुओं द्वारा, यानी ए और बी को, है ना, अगर हम केंद्र से मिला दें, क्या कर दें, केंद्र से मिला दें, सेंटर से ऐसे मिला दें, सेंटर से मिला दें, तो देखिए सेंटर से जब हमने मिलाया तो इस चाप द्वारा, ए बी द्वारा केंद्र पर जो कोण बनता है, हम मान लेते हैं यहाँ पर कोण क्या है, थीटा है, केंद्र पर बनाया गया जो कोण होता है वही आपका क्या कहलाता है, चाप की अंश माप कहलाता है। अंश माप यानी किसी भी आर्क द्वारा, है ना, उसके केंद्र पर बनाया गया कोण उसकी अंश माप कहलाता है। कोण कैसे बनाएगा, दोनों बिंदुओं को जो चाप के, चाप के या आर्क के अंत बिंदु हैं ए और बी, दोनों को हम केंद्र से मिला देंगे तो उनके बीच का जो बनने वाला कोण है वही आपका क्या कहलाएगा, चाप की अंश माप कहलाएगा। ठीक, याद रखिएगा। अब यहीं पर देखिए, याद रखिएगा, जब हम लोग किसी भी आर्क को केंद्र से मिलाते हैं तो देखिए पूरे वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो दो भागों में बंट जाता है। एक हिस्सा ये है, है ना, और एक हिस्सा आपका ये इस तरीके से है। ठीक, तो ये जो हिस्सा है ओ ए बी, दोनों ओ, दोनों ओ ए बी कहलाएंगे, ये भी ओ ए बी कहलाएगा, ये भी ओ ए बी कहलाएगा, लेकिन ये दोनों हिस्से क्या कहलाते हैं, sector कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, त्रिज्यखंड कहलाता है। क्या कहलाता है, त्रिज्यखंड ए ओ बी। अब देखिए त्रिज्यखंड भी दो होंगे, कैसे, एक छोटा और एक बड़ा। तो जो त्रिज्या और लघु चाप यानी रेडियस एंड माइनर आर्क, इनके बीच का जो एरिया होगा वो आपका कहलाएगा माइनर sector. क्या कहलाएगा? माइनर sector, यानी लघु त्रिज्य खंड। क्या कहलाएगा? लघु त्रिज्य खंड। यानी ये जो हिस्सा होगा, ये ये देखिए ये माइनर आर्क है ए बी, इनके बीच का ये जो हिस्सा होगा ये कहलाएगा लघु त्रिज्य खंड, लघु त्रिज्य खंड। और ये जो हिस्सा होगा ये कहलाएगा क्या? दीर्घ त्रिज्य खंड, दीर्घ त्रिज्य खंड। कभी आपसे इससे प्रश्न पूछा जाए कि दीर्घ खंड, त्रिज्य खंड का एरिया ज्ञात कीजिए, तो याद रखिए, देखिए चाप की लंबाई ज्ञात करने का भी आपके पास एक एरिया होता है। अगर हमें चाप की लंबाई ज्ञात करनी है, ठीक है ना, चाप की लंबाई का मतलब हमें ये डिस्टेंस ए बी निकालनी है, ठीक है ना। तो देखिए पूरे वृत्त के परिधि टू पाई आर होती है, है ना, और उसमें थीटा बटे तीन सौ साठ का क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई, तो ये आपकी चाप की लंबाई आ जाती है, ठीक। तो अगर हमें लघु चाप की निकालनी होगी तो ये वाली लंबाई निकालनी होगी तो ये कोण रखेंगे, अगर हमें दीर्घ चाप निकालना होगा तो ये वाला कोण रख देंगे, तो वो आपकी चाप की लंबाई निकल आएगी। उसी प्रकार से हम त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल निकालते हैं। क्या निकालते हैं? त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल क्या होता है? जैसे आपका वृत्त का क्षेत्रफल होता है, वृत्त का क्षेत्रफल आपका क्या होता है? पाई आर स्क्वायर होता है। अब उसमें त्रिज्य खंड बन रहा होगा, कोई ना कोई कोण बना रहा होगा, यानी उसका एक हिस्सा होगा, तो थीटा बटे तीन सौ साठ कर देंगे, क्योंकि पूरे CIRCLE का जो कोण कितने अंश का बनता है, 360 अंश का बनता है। तो याद रखिएगा दो फार्मूले यहाँ से आते हैं, चाप की लंबाई और त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, है ना। अब लघु वृत्तखंड होगा, लघु त्रिज्य खंड का अगर हमें क्षेत्रफल निकालना होगा तो ये थीटा का मान रखेंगे, अगर हमें दीर्घ का निकालना होगा तो बड़ा वाला रखेंगे, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा कि चाप की लंबाई और त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल हम कैसे निकालते हैं। त्रिज्य खंड होता क्या है ये याद रखिएगा। इसके बाद अब आपके आते हैं छेदक रेखाएं क्या होती हैं, टेंजेंट क्या होती हैं, ठीक है ना, उनके बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं छेदक रेखा। छेदक रेखा क्या होती है, ठीक। छेदक रेखा को हम लोग बोलते हैं सेकेंट, क्या बोलते हैं, है ना। तो देखिए किसी भी वृत्त में, जैसे अगर कोई भी वृत्त है आपका, ये इसका केंद्र ओ है, वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से हमने यहाँ पर एक कोई बिंदु ए लिया और यहाँ से हमने एक ऐसी रेखा खींची जो इस वृत्त को दो बिंदुओं पर विभाजित करता है, यानी वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से खींची जाने वाली एक ऐसी लाइन, ऐसी रेखा जो उस CIRCLE को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करे तो वो आपकी क्या कहलाएगी, सेकेंट कहलाएगी, यानी छेदक रेखा कहलाएगी। इसमें कहा जाए जो ये ए सी है, या इसको और आगे तक ले जाएं हम यहाँ एक्स लिख दें, ए एक्स जो है वो क्या है आपकी एक छेदक रेखा है जो किसी भी वृत्त को, है ना, दो बिंदुओं पर क्या कर रही है, प्रतिच्छेदित कर रही है। अब बात करते हैं स्पर्श रेखा।
स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा को हम लोग कहते हैं टेंजेंट। क्या कहते हैं? टेंजेंट, है ना। तो टेंजेंट की बात की जाए, टेंजेंट क्या होती है? तो टेंजेंट आपकी एक ऐसी रेखा होती है, ठीक, वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से खींची जाने वाली एक ऐसी रेखा जो वृत्त को केवल और केवल एक बिंदु पर टच करे या एक बिंदु पर प्रतिच्छेदित करे या एक बिंदु पर स्पर्श करे, तो वो आपकी क्या रेखा कहलाएगी? स्पर्श रेखा कहलाएगी। तो देखिए छेदक रेखा और स्पर्श रेखा में अंतर समझिएगा। छेदक रेखा जो होती है वो दो अलग-अलग बिंदुओं पर काटेगी, जबकि स्पर्श रेखा जो होगी वो किसी एक ही बिंदु पर स्पर्श करती हुई निकल जाती है। वो आपकी रेखा क्या कहलाती है? स्पर्श रेखा कहलाती है। जो दो बिंदुओं पर काटेगी वो आपकी छेदक रेखा कहलाती है। ये दो फार्मूले याद कर लीजिएगा, त्रिज्यखंड और वृत्तखंड, ठीक है ना, दोनों में अंतर याद रखिएगा। देखिए त्रिज्यखंड और वृत्तखंड में अंतर क्या होता है, जैसे हमने एक कोई वृत्त बनाया यहाँ पर, याद रखिएगा, ये इसका सेंटर हमने यहाँ पर ओ ले लिया, ठीक, और यहाँ पर हमने एक जीवा खींच दी ए बी, ठीक। अब याद रखिएगा ये जो हिस्सा है ये वृत्तखंड है, लेकिन जब अगर हम इसी को ऐसे मिला देंगे ऐसे, तो ये जो पूरा हिस्सा कहलाएगा वो आपका क्या कहलाएगा? त्रिज्यखंड कहलाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि इस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इस वृत्त का। तो इस तरीके के जब प्रश्न दिए गए हों और त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल आपसे पूछा जाए तो हमेशा ध्यान रखिएगा, सॉरी ए ओ बी का क्षेत्रफल पूछा जा सकता है या इस हिस्से का क्षेत्रफल पूछा जा सकता है आपसे। किसका क्षेत्रफल पूछा जा सकता है? ये। तो ये आपका क्या है? ये वृत्तखंड है। क्या है? और वो भी कैसा है? वृत्तखंड है, लघु वृत्तखंड है। ये इतना हिस्सा केवल है ना, और ये पूरा हिस्सा क्या है आपका? त्रिज्यखंड है। तो अगर हमें इस केवल इस हिस्से का क्षेत्रफल निकालना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो वृत्तखंड का जब हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे क्या करेंगे? पहले ये त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे, ओ ए बी त्रिज्यखंड, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे और इसी के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल क्या कर देंगे? घटा देंगे, तब आपके वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकलेगा। तो याद रखिएगा कि जब इस तरीके का प्रश्न दिया गया हो जहां पर जीवा भी दी गई हो और उसको केंद्र से मिला भी दिया गया हो और आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा, तो याद रखिएगा इस पूरे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए इस फार्मूले से, है ना, और उसमें से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, घटा दीजिए, तो आपके इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। अब इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे ये डिपेंड करेगा कि आपके प्रश्न में क्या-क्या जानकारियां दी गई हैं। जैसे कभी ये दोनों भुजाएं तो बराबर ही होंगी, ये कंफर्म है, क्योंकि ये दोनों क्या हैं, त्रिज्याएं हैं।
ठीक, तो जितनी वृत्त की त्रिज्या होगी ये दोनों भुजाएँ उतनी ही होंगी। हम इस भुजा का मान निकाल लेंगे या दिया गया होगा या कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आपको दी गई होगी, तो आप इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लीजिए और इस पूरे क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दीजिए तो आपके वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। ये आपका जो होता है वृत्तखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में संबंध होता है, छेदक रेखा और स्पर्श रेखाएं होती हैं। चलिए देखिए, बात करते हैं उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की, है ना। तो उभयनिष्ठ का मतलब क्या होता है, उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं कब खींची जाती हैं, कैसे खींची जा सकती हैं और कितनी खींची जा सकती हैं, ये आपका एक कॉमन प्रश्न होता है। तो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं के लिए हमें कम मिनिमम दो वृत्त चाहिए होते हैं। कितने वृत्त चाहिए होते हैं? दो वृत्त। कितने वृत्त चाहिए? दो वृत्त। अब आपसे कॉमन टेंजेंट का मतलब क्या होता है या कॉमन उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा का मतलब होता है कोई एक ऐसी रेखा जो दिए गए दोनों त्रिभुजों को स्पर्श करे, यानी रेखा एक ही हो, वो दोनों त्रिभुजों की स्पर्श रेखा हो, तो उसे हम कहते हैं क्या? कॉमन टेंजेंट, है ना। तो कॉमन टेंजेंट जैसे हम इस वृत्त की कहें कि इस वृत्त की कॉमन टेंजेंट हम ऐसे खींच सकते हैं, इस वृत्त को भी एक बिंदु पर स्पर्श करेगा, इस वृत्त को भी एक बिंदु पर स्पर्श करेगा, तो ये आपकी क्या कहलाएगी? टेंजेंट, है ना, कॉमन टेंजेंट कहलाएगी। अब बात आती है कि अच्छा ये बताइए कॉमन टेंजेंट, जैसे ये दो पेयर आपको दिए गए हैं, इन दो वृत्तों पर कॉमन टेंजेंट कितनी खींची जा सकती हैं? तो देखिए यहाँ पर जो कॉमन टेंजेंट्स की संख्या होती है वो निर्भर करती है वृत्तों की स्थिति पर, circles की पोजीशंस पर। जैसे अगर दो CIRCLE एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, जैसे ये दोनों CIRCLE एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे से दूरी पर हैं, तो इनमें अगर आपसे पूछा जाए कि कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो देखिए इसमें केस आपके बनते हैं। पहला केस आपका होता है जब दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श ना करें, अगर स्पर्श ना कर रहे होंगे, है ना, तो हम लोग कितनी कॉमन टेंजेंट खींच सकते हैं, ध्यान रखिएगा उस कंडीशन में हम लोग चार कॉमन tangents खींच सकते हैं। कितनी कॉमन tangents खींच सकते हैं? तो उस समय उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की जो संख्या होगी, उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या वो होगी चार। कितनी होगी? चार। दो तिर्यक होंगी और दो सीधा होंगी, ठीक, अनुलंब, ठीक। तो आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि अगर दो वृत्त एक दूसरे से इतनी दूरी पर दिए गए हैं और उनसे कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जाएंगी, तो उसका उत्तर होगा चार। और एक और चीज़ याद रखिएगा, कभी-कभी आपका डायरेक्टली नहीं दिया गया होता है प्रश्न में कि दोनों वृत्त एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। दोनों वृत्तों की त्रिज्याएं दी गई होती हैं और केंद्रों के बीच की दूरी दी गई होती है। जैसे यहाँ पर ये ओ केंद्र है, ये हम मान लेते हैं ओ डैश केंद्र है, तो इसकी त्रिज्या आर वन है, इसकी त्रिज्या are to है, ठीक। अगर कैसे हमको पता चलेगा कि वृत्त एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कि एक दूसरे को कट कर रहे हैं? तो देखिए, अगर ओ ओ डैश की value greater than R one plus R two है तो इसका मतलब है कि दोनों वृत्त एक दूसरे से दूर दूर हैं, स्पर्श नहीं कर रहे हैं। ये पहली कंडीशन होगी स्पर्श ना करने की। अगर ओ ओ डैश का मान R one plus R two के बराबर हो गया तो इसका मतलब है वृत्त जो हैं वो बाहता स्पर्श कर रहे हैं। कैसा स्पर्श कर रहे हैं? बाहता स्पर्श कर रहे हैं। किस कंडीशन में? तो कई बार आपका होता है, कई बार चित्र आपका बना हुआ होता है या लिखा हुआ होता है कि बाहता स्पर्श नहीं कर रहे हैं, बाहता स्पर्श कर रहे हैं। कई बार आपको वृत्त की केवल त्रिज्याएं दे करके पूछा जाता है कि बताइए इस पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। तो पहले आप ये देख लीजिएगा कि दोनों वृत्तों की त्रिज्याओं के अनुसार वो वृत्त किस तरीके से बन रहे हैं। चार कंडीशन होती हैं, या तो वृत्त दोनों एक दूसरे से दूर दूर होंगे, पहली कंडीशन। दूसरी हमने बताया बाहता स्पर्श। बाहता स्पर्श का मतलब होगा कि ऐसे एक वृत्त होगा और एक वृत्त ऐसे होगा जो बाहर किसी एक बिंदु पर क्या कर रहे होंगे, स्पर्श कर रहे होंगे। तो इस कंडीशन में इनके केंद्रों के बीच की जो दूरी होगी, है ना, वो R one plus R two के बराबर होगी। पूछा जाए इस कंडीशन में केस टू, जब वृत्त बाहता स्पर्श करें, एक्सटर्नली टच है ना, बाहता स्पर्श करें, तब उस स्पर्श रेखाएं कितनी होंगी? तो याद रखिएगा तब उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं कितनी होंगी, एक यहाँ खींची जा सकती है, एक यहाँ खींची जा सकती है, दो हो गई। ठीक, याद रखिएगा इसमें तिर्यक रेखा नहीं खींची जा सकती है, लेकिन इस बिंदु पर जो हम टेंजेंट खींचेंगे वो दोनों के लिए उभयनिष्ठ होगी। तो इस तरीके की कंडीशन में उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या जो होगी, स्पर्श रेखाएं वो कितनी होंगी, तीन होंगी। कितनी होंगी, तीन। याद रखिएगा जब दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श नहीं करेंगे चार, बाहता स्पर्श करेंगे तो तीन स्पर्श रेखाएं होंगी। तीसरी कंडीशन आ जाए जब दो वृत्त एक दूसरे को कट करें, वृत्त एक दूसरे को दो बिंदुओं पर, दो बिंदुओं पर विभाजित करें, क्या करें, विभाजित। कहने का मतलब एक वृत्त ऐसे जाए और एक वृत्त ऐसे जाए, है ना। तो अगर एक वृत्त इस तरीके से और एक वृत्त इस तरीके से जा रहा है तो याद रखिएगा, ठीक, कंडीशन क्या होगी, तब इनके केंद्रों के बीच की जो दूरी ओ ओ डैश होगी वो less than R one plus R two होगी। क्या होगी, यानी उनके केंद्रों के बीच की जो दूरी होगी ओ ओ डैश, वो दोनों वृत्तों की त्रिज्याओं के योग से क्या होगी, कम होगी। और इस कंडीशन में जो स्पर्श रेखाओं की संख्याएं होंगी वो केवल कितनी होंगी, दो स्पर्श रेखाएं। यानी कितनी स्पर्श रेखाएं, दो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, दो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। ठीक, तो देखिए जब बाहर बाहर दूर दूर हैं चार, टच करेंगे तीन, कट करेंगे तो दो। अब एक कंडीशन और, चौथी कंडीशन, मान लीजिए दो वृत्त एक दूसरे को अंतः स्पर्श करें, क्या करें? अंतः स्पर्श। अंतः स्पर्श का मतलब होगा एक वृत्त है, इसके अंदर एक दूसरा वृत्त है जो इस वृत्त को एक बिंदु पर स्पर्श कर रहा है, ठीक। तो इस बिंदु पर इन इन दो वृत्तों में केवल जिस बिंदु पर स्पर्श कर रहा है उस बिंदु पर खींची जाने वाली टेंजेंट जो होगी वही उभयनिष्ठ होगी। तो जब दो वृत्त एक दूसरे को अंतः स्पर्श करें, क्या करें? अंतः स्पर्श करें, तो आपके उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या जो होगी वो कितनी होगी? उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं कितनी होंगी? एक होंगी। कितनी होंगी? एक। और अगर मान लीजिए एक फाइनल कंडीशन आपका दे दिया जाए कि दो वृत्त हैं, एक वृत्त है और उसके अंदर एक वृत्त है, ठीक, और पूछा जाए इस पर उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं कितनी हैं, तो याद रखिएगा इस पर शून्य, कोई भी स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती। क्यों? अगर हम इस वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचेंगे, है ना, तो वो इस वृत्त को टच नहीं करेगी, और अगर हम इस वृत्त को खींचेंगे तो वो इस वृत्त को तो स्पर्श करेगी, लेकिन वो दूसरे वाले वृत्त के लिए एक जीवा का कार्य करेगी। किसका कार्य करेगी? जीवा का कार्य करेगी। तो इसलिए अगर एक वृत्त दूसरे वृत्त के अंदर स्थित है और वह उसे स्पर्श नहीं कर रहा है तो उस वृत्त पर उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं नहीं खींची जा सकती हैं, यानी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या शून्य होगी। अगर अंतः स्पर्श करते हैं तो एक, दो बिंदुओं पर विभाजित करते हैं तो दो, बाहता स्पर्श करते हैं तो तीन, और अगर दूर दूर स्थित हैं एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते हैं तो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या चार होगी। ये इससे हमेशा आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इसको जरूर याद करिएगा। इसके अगले वीडियोस में हम लोग स्टार्ट करेंगे थ्योरम्स, जीवाओं से संबंधित, कोणों से संबंधित और स्पर्श रेखाओं से संबंधित और उनसे संबंधित क्वेश्चंस को। तो वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सभी को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.